तो आज इस वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ Rolon की BPR किट का और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि क्या इस पर एक्स्ट्रा मनी स्पेंड करना वर्थ इट है या नहीं। और इस वीडियो में ये भी कवर करने वाला हूँ कि अगर आप नॉर्मल चैन से ओरिंग चैन पे अपग्रेड करने की सोच रहे हैं तो वो क्या आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा या नहीं, तो वो सब इस वीडियो में कवर करूँगा, ठीक है। तो आगे वीडियो कंटिन्यू करने से पहले एक बार मैं आपको जो इसका Rolon की जो BPR किट है इसके बारे में बता देता हूँ। तो बेसिकली अगर आप इंडियन मार्केट में जो मोस्टली बाइक्स हैं वो देखो, जो अंडर 200 सीसी कैटेगरी में जो बाइक्स आती हैं उनमें आपको ओरिंग चैन्स देखने को नहीं मिलेंगी, ठीक है, क्योंकि जो ओरिंग चैन वाली जो किट्स होती हैं वो मैन्युफैक्चर करना थोड़ा कॉस्टली होता है, तो इसलिए वो आपको देखने को नहीं मिलेगी। बट आजकल जो Rolon है वो BPR किट्स बना रहा है मोस्टली बाइक्स के लिए, जो भी 150, 160 या 200 सीसी की जो बाइक्स हैं उनके लिए ये BPR किट मैन्युफैक्चर कर रहा है। आप इनकी वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं कि आपके लिए जो आपकी बाइक है उसके लिए है या नहीं। तो ये मैंने अपनी Apache 160 2V के लिए मंगाया था, जैसे पे आप देख सकते हो Apache 160 2V, 124 links, 13 teeth वो फ्रंट, 44 टीथ रियर। और इसका जो ये मॉडल है ये kit N O R C F three eight three, ठीक है। तो इसका प्राइस मेरे को पड़ा था one thousand nine hundred and sixty four rupees something. और अगर आप नॉर्मल जो चैन स्प्रोकेट लेने जाओगे Apache 160 का, वो आपको पड़ेगा इलेवन हंड्रेड रुपीज़ समथिंग का। तो ये मेरे को आठ सौ रुपये समथिंग महंगा पड़ा। तो वही मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ कि क्या वो आठ सौ रुपये स्पेंड करना वर्थ इट है या नहीं। तो आगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं आपको इसको जो खोल के दिखा देता हूँ कि इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो कैसी है। तो इसका जो बॉक्स है उसको मैं एक बार साइड में रख लेता हूँ। तो ये हमारा रियर स्प्रोकेट और इसमें है हमारी चैन। तो ये हमारा रियर स्प्रोकेट। तो जैसे आप देख सकते हैं इसका जो रियर स्प्रोकेट है वो ब्लैक कलर में आता है, जबकि जो OEM जो चैन स्प्रोकेट आता है Apache 160 का वो गोल्डन कलर में आता है। और एक और बात बता दूं कि इंडियन मार्केट में जो मोस्ट ऑफ द चैन्स है उनका मैन्युफैक्चरर Rolon ही है, चाहे OEM खरीदो या आप चाहे कोई सी भी चैन खरीदो, उनका manufacture most of the chains का Rolon ही है। या फिर कुछ केसेस में आपको डायमंड की चैन भी देखने को मिल सकती है, बट मोस्टली जो चैन है वो Rolon की यूज़ होती है इंडियन मार्केट में, ठीक है। तो ये बात है। तो जैसे आप देख सकते हैं इसका कलर जो ब्लैक है, ठीक है, तो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है कंपेरेटिवली जो गोल्डन कलर है उसके मुकाबले देखने में मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी हैवी है, जैसे आप देख सकते हो, ठीक है। तो इसको एक बार मैं साइड रख देता हूँ। उसके बाद हम बात करते हैं इसकी जो चैन है, जो मेन चीज़ है इसका जो चैन है वो है। तो इस टाइप की कुछ पैकेजिंग में है, ठीक है। तो जैसे आप देख सकते हैं इसकी जो चैन है वो गोल्डन कलर में है बेसिकली। तो उस पर जो गोल्डन कलर है वो इस पर हुई हुई जो इस पर ब्रास कोटिंग हुई है और उसकी वजह से है, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं इस पर ब्रास कोटिंग हो रखी है। जो चैन लिंक है वो स्टील के ही है, बट इस पर जो है ब्रास कोटिंग हो रखी है, जिसकी वजह से इसको जो है ये एक गोल्डन कलर मिलता है। जो एक्सपेंसिव चैन किट्स होती हैं जो सुपर बाइक्स वगैरह में यूज़ होती है, उन पर टाइटेनियम ऑक्साइड की कोटिंग यूज़ होती है, पर इस पर जो है ब्रास कोटिंग जो है, ठीक है, क्योंकि इसका प्राइस उनके मुकाबले भी काफ़ी चीप है, ठीक है। और जैसे आप देख सकते हैं जो नॉर्मल चैन ओ चैन आती है वो ब्लैक कलर की होती है इस टाइप की, और ये जो है हमारी गोल्डन कलर की है। तो इसका लगाने का एक रीज़न ये भी हो सकता है कि इसका जो लुक है वो नॉर्मल चैन ओ चैन से देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है, क्योंकि इसका जो कॉन्ट्रास्ट है वो ब्लैक अलॉयज़ के साथ काफ़ी अच्छा आता है, ठीक है। और जो मैं ओरिंग की बात कर रहा था वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें इस टाइप से ब्लैक ओरिंग्स लगी हुई है, जैसे कि आप देख सकते हैं। एक बार ग्रीस हटा देता हूँ थोड़ी सी। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये ओरिंग्स लगी हुई है इसमें, ठीक है। एक चैन लिंक में चार ओरिंग है और ये मतलब पूरी तरह सील्ड चेन है, ठीक है। और इसका मैं एक बार आपको फ्रंट स्प्रोकेट भी दिखा देता हूँ। तो इस टाइप से इसका फ्रंट स्प्रोकेट, तो इस टाइप से इसका फ्रंट स्प्रोकेट जैसे आप देख सकते हैं जो इसका फ्रंट स्प्रोकेट है वो गोल्डन कलर का है, ठीक है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या इस पर एक्स्ट्रा मनी स्पेंड करना वर्थ it है या नहीं, बट उसको समझाने से, उसको बताने से पहले आपको ये समझाना पड़ेगा कि जो ओरिंग चैन्स होती हैं वो काम कैसे करती है, ठीक है। तो उसको समझाने के लिए मेरे पास यहाँ पे अपने Apache one sixty two we का एक चैन लिंक का टुकड़ा है, ठीक है। तो जो सारी चैन्स होती हैं उनमें दो पार्ट होते हैं, एक आउटर प्लेट एक इनर प्लेट, ठीक है। तो इस टाइप ये मास्टर लिंक है बेसिकली, बट आप इसको आउटर प्लेट मान लो अभी, और ये है इसकी इनर प्लेट और इसमें है रोलर्स, ठीक है, जो कि फ्रीली मूविंग होते हैं। अब जो नॉन ओरिंग चैन्स होती है उनमें जो ये आउटर प्लेट और इनर प्लेट होती है इनके बीच में एक तो कोई गैप नहीं होता और यहाँ पे कोई भी सीलिंग वगैरह नहीं होती, जिससे कि जो सैंड होती है और जो वाटर होता है वो इसके अंदर चला जाता है, और जो सैंड होती है वो as a sand paper work करती है, जिसकी वजह से जो मेटल है वो जल्दी वेयर एंड टीयर कर जाता है और जो वाटर है उसकी वजह से जो कोरोजन है वो काफ़ी जल्दी आ जाता है, ठीक है। बट जो ओरिंग चेन्स में होता क्या है कि आउटर प्लेट और इनर प्लेट के बीच में यहाँ पे ओरिंग चैन दी जाती है, जिससे कि जो कंपनी फील्ड ग्रीस होती है ना वो यहाँ पे टिकी रहती है, जिससे कि एक तो फ्रिक्शन कम हो जाता है मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट्स का, क्योंकि जो नॉन ओरिंग चैन में ये पिन जो है ये हमेशा ही टच करती रहती है रोलर्स की इनर साइड से, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे टच कर रही है, बट ओरिंग चैन में क्या होगा, यहाँ पे ग्रीस फील्ड होगी, जिससे की वजह से कि यहाँ पे जो फ्रिक्शन होगा वो काफ़ी कम हो जाएगा और वेयर एंड टीयर भी काफ़ी कम होगा, जिसकी वजह से, और दोनों तरफ सील होने की वजह से जो ग्रीस है वो वहाँ पे बनी रहेगी। और अगर आप अच्छे से मेंटेन करते हैं तो मतलब वो जो ओरिंग से होती है, ओरिंग सील होती है, वो काफ़ी अच्छा वर्क भी करती हैं, ठीक है। तो इस टाइप से जो ओरिंग चैन होती है वो वर्क करती है। बेसिकली वो जो बाहर का कंटेमिनेशन होता है उसको बाहर ही रखती हैं और जो चैन के इंटरनल पार्ट्स हैं उन तक नहीं पहुंचने देती है। जबकि जो नॉन ओरिंग चैन्स होती है उनमें जो सारा कंटेमिनेशन वाटर वगैरह जो सैंड वगैरह वो अंदर चला जाता है, जिससे कि जो उसका वेयर एंड टेयर है काफ़ी फास्ट हो जाता है, ठीक है।
ओरिंग चैन्स होती हैं वो बाहर के कंटेमिनेशन को बाहर रखने में काफ़ी अच्छी तरह वर्क करती हैं, जिसकी वजह से जो उनकी जो सर्विस लाइफ होती है और जो ड्यूरेबिलिटी होती है वो काफ़ी बढ़ जाती है, ठीक है। और जो ये जो ओरिंग चैन होती हैं, जैसे कि ये मेरी बी पी आर किट है Rolon की, इनकी जो जो लाइफ होती है almost two to three times होती है नॉर्मल चैन सेट से। वैसे ही मेरे को ये महंगा पड़ा है, बट अगर आप कैलकुलेशन करो तो ये मेरे को ओ ई एम चैन सेट से भी सस्ता पड़ेगा, क्योंकि जहाँ पे मैं इसके तीन चैन सेट लगाऊंगा वहाँ पे मेरे को इसका एक लगाने की एक लगाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें जो ग्रीसिंग है, जो इसमें ओरिंग्स वगैरह है, उसकी वजह से जो मेटल का वेयर एंड टीयर है वो काफ़ी कम हो जाता है, जिसकी वजह से ये काफ़ी लंबे समय तक चल सकती हैं। बट यही ओरिंग इसका एक डिसएडवांटेज, इसका जो कोन है वो भी बन जाता है, क्योंकि जो ओरिंग्स होती है उससे होता क्या है कि आप सोचो कि इसमें 124 लिंक्स है और एक लिंक में चार ओरिंग्स हैं, ठीक है। तो इसका जो रेजिस्टेंस होता है वो काफ़ी बढ़ जाता है, ठीक है। तो जिसकी वजह से आपको होगा क्या कि अगर आप किसी स्मॉलर सीसी की बाइक पे ओरिंग चैन अपग्रेड कर रहे हैं तो आपको हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि मतलब जो बाइक का पावर आउटपुट है वो काफ़ी कम हो गया है, क्योंकि वहाँ का रेजिस्टेंस बढ़ गया है, फ्रिक्शन ओवरऑल कम हो गया है, मेटल टू मेटल जो फ्रिक्शन होता है वो कम हो गया है, बट जो रेजिस्टेंस है जो इन ओरिंग्स की वजह से जो फ्रिक्शन जनरेट हो रहा है वो ज़्यादा है, ठीक है। इसलिए आप देखोगे कि जो ट्रैक बाइक्स होती हैं या फिर जो रेसिंग बाइक्स होती हैं वो कभी भी ओरिंग चैन्स या मतलब कोई भी सीलिंग वाली चैन यूज़ नहीं करती, या तो एक्सरिंग चैन यूज़ करते हैं, बट एक्सरिंग चैन जो होती हैं काफ़ी कॉस्टली होती हैं, या फिर ये कोई भी सील्ड चैन यूज़ नहीं करते हैं, वो नॉर्मल इस टाइप की जो चैन्स होती हैं वो यूज़ करते हैं जिसमें कोई भी मतलब सीलिंग वगैरह नहीं होती, क्योंकि उनके लिए परफॉर्मेंस ज़्यादा ज़रूरी होता है रादर देन की मतलब सर्विस लाइफ या ड्यूरेबिलिटी, क्योंकि वो mostly most of the cases में पाँच सौ छः सौ किलोमीटर में अपना चैन सेट जो है चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो ये एक बात होती है कि मतलब अगर आप इसको किसी स्मॉलर सीसी बाइक में इसको अपग्रेड करने की सोच रहे हैं तो आपको मतलब एकदम आपको बहुत पावर जो आउटपुट है उसमें काफ़ी कमी फील होगी। जो टू हंड्रेड सी सी जो टू हंड्रेड हॉर्स पावर वाली बाइक है, जो थाउजेंड लीटर क्लास बाइक्स हैं, उनमें इतना फ़र्क देखने को नहीं मिलता है, बट स्मॉलर सीसी बाइक्स में आपको जो डिफरेंस होगा वो काफ़ी नोटिसेबल होगा। और और जो ओरिंग चैन्स होती हैं वो थोड़ी हैवी भी होती हैं, क्योंकि यहाँ पे बेसिकली ओरिंग लगाने की वजह से होता क्या है कि ये सारा जो पिंस होती हैं ये थोड़ी बड़ी बनानी पड़ती है उसको कंपनसेट करने के लिए, और थोड़ी थिकर भी बनानी पड़ती है जिससे कि वो बेंड ना हो जाए, क्योंकि जब कोई चीज़ आप लंबी बनाओगे तो थोड़ा उसको थिक भी बनाना पड़ता है कि वो वो अपनी स्ट्रेंथ लूज़ ना करे, ठीक है। तो इसलिए जो ओरिंग चैन्स होती हैं वो थोड़ी हैवी भी होती हैं, उसमें आपको पावर लॉस की भी दिक्कत हो सकती है कि आपको लगेगा कि पावर लूज़ हो रही है, बट ये है कि अगर आपके जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि आपकी जो उनकी सर्विस लाइफ हो वो ज़्यादा हो, आप जो उनकी ड्यूरेबिलिटी हो वो ज़्यादा हो, ठीक है, मेंटेनेंस हो वो कम हो, तो आप मतलब जो ओरिंग चैन सेट है जैसे कि ये Rolon का बी पी आर किट है, आप इस पर शिफ्ट कर सकते हैं। बट अगर आपके लिए परफॉर्मेंस और स्पीड ही मायने रखती है तो आप नॉर्मल चैन सेट्स ही यूज़ कीजिए, और इसको अगर आप अच्छे से अपग्रेड करोगे तो ये भी काफ़ी अच्छी जो सर्विस लाइफ दे देते हैं, ठीक है।
ऐसी बात नहीं कि ये बहुत ख़राब होते हैं मतलब ये भी काफ़ी अच्छा वर्क करते हैं। बट अगर आपके लिए स्पीड और परफॉर्मेंस मैटर करती है तो आप ये नॉर्मल चैन सेट्स ही यूज़ कीजिए। इन सब वगैरह पे कोई शिफ्ट करने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बेसिकली उन लोगों के लिए यूज़ किए बनाए जाते हैं कि जो मतलब बहुत ज़्यादा मतलब लॉन्ग रूट्स पे राइड करते हैं या फिर जो मतलब बहुत ज़्यादा मडी एरिया में मतलब रेन वगैरह में बहुत ज़्यादा अपनी बाइक राइड करते हैं, उनके लिए बेस्ट है। बाकी अगर आप नॉर्मल सिटी यूज़ वगैरह में हैं तो आप नॉर्मल चैन सेट भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप मेरे से कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मेरे से नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।